जय हिंद फ्रेंड्स, क्या हाल चाल। 28 सितंबर, गुड मॉर्निंग। एंड अपन देखेंगे The Hindu के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ओके, तो पहला आर्टिकल है, जैसे आपको पता है कि हमारे external affairs minister S Jaishankar जो है यूएनजीए के लिए, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के लिए जो है न्यूयॉर्क में थे। तो वहाँ उन्होंने कहा है कि इंडिया की पॉलिसी ही नहीं है कि जो वो हिट जॉब्स, मतलब बोले तो हिटमैन वाली जॉब, जैसे किलिंग जो होती है पैसे देके करवाना, वो सारे काम जो है इंडिया नहीं करता है। इंडिया की इमेज ऐसी कभी नहीं रही है, ना ही हम इन चीज़ों में इन्वॉल्व होते हैं। और इनका ये भी कहना है कि हम ऑलरेडी कनाडा को बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दे चुके थे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम लीडरशिप के लेके, जो कनाडा के ज़मीन से, सॉइल से ऑपरेट हो रही है, which operates out of Canada, और उन लोगों ने उस पर एक्शन वगैरह नहीं लिया। और अभी जो है जस्टिन ट्रूडो जो हम पे ब्लेम कर रहे हैं वो पूरी तरह से गलत है। We don't do these kind of things, India की ये पॉलिसी कभी नहीं रही है। नाउ आगे बढ़ते हैं। मणिपुर गवर्नमेंट ने जो है आपसी डिस्ट्रिक्ट में फॉर सिक्स मंथ्स, इसमें ऐसा है कि जो ऑलमोस्ट पूरे मणिपुर में लग चुका है। आपसा क्या होता है आपको पता है, arm forces special power act, right. तो ये एक्ट जो है आपको पता है पहले कश्मीर में भी था, आपने नाम, आप नाम से ज़रूर फेमिलियर होंगे। तो इसमें आर्मी को पावर्स रहती हैं बहुत सारी चीज़ें करने की कि जो है वहाँ पे जो है दंगा फसाद ना हो। सेवन डिस्ट्रिक्ट से कुछ पुलिस स्टेशन को छोड़ के जो है बाकी पूरे मणिपुर में लगा हुआ है और अगले छः महीने तक आपसा लगा हुआ ही रहेगा। चलो आप बढ़ते हैं। नाउ बिहार का second tiger reserve to come up in Kaimur sanctuary, ये इस साल के लास्ट तक या को कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में जो है बिहार गवर्नमेंट जो है, बिहार गवर्नमेंट में जो जो डिपार्टमेंट है वो ट्राई कर रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट से कि उसको जो है टाइगर रिजर्व का जो है वो सर्टिफिकेट मिल जाए। और पहला जो है वो आपको याद रखना है, पहले इससे आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट ये है कि पहले, दूसरा तो कैमूर सेंचुरी बनेगा जब बन जाएगा। पहला कहाँ है, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व है, वो है वेस्ट चंपारण में, ये आपको याद रखना है। उस तरह से याद रख सकते हो, आपने जरूर सुना होगा चंपारण हांडी मटन, उस तरह से आप याद रख सकते हो कि वेस्ट चंपारण में इंडिया का पहला, बिहार का पहला टाइगर रिजर्व है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। The G twenty screen over मजदूर देयर राइट्स। तो ऐसा कहना है कि जैसे कि बहुत इंडिया, जैसे यूक्रेन वॉर था, इंडिया इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने बहुत बेहतरीन तरीके से जो वर्ल्ड प्रॉब्लम्स थी उसको टैकल करके 83 पेजेस का जो दिल्ली डिक्लेरेशन था उस पर सबको लेके आया। सबको ऐसा लग रहा था कि पिछली बार की तरह भी जो है mutual agreement mutual agreement sign नहीं हो पाएगा, लेकिन इंडिया ने बेहतरीन तरीके से हैंडल किया। रशिया यूक्रेन वॉर पे ज़्यादा फोर्स नहीं किया, यूक्रेन को आउट ऑफ रखा जी ट्वेंटी से, जो सेंसिटिव मुद्दे थे उनसे कई दूर रहे। लेकिन जो आपको पता है जी ट्वेंटी जैसे वो अफ्रीकन यूनियन भी हमारे जी ट्वेंटी में शामिल हुआ, तो बहुत सारे जो सक्सेसफुल रहा काफ़ी इवेंट, राइट। तो लेकिन जो दो इवेंट हुए थे मजदूर लेबर को लेके, जी ट्वेंटी लेबर एक ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे सारे कंट्रीज़ जो है लेबर वेलफेयर के लिए काम करते हैं, तो उन पे दो मीटिंग भी हुई इंडिया में, लेकिन जो बोल रहे हैं कि फाइनल आउटकम था उनमें उसके बारे में ज़्यादा बात नहीं हुई। ये बात बोल रहे हैं कि इसमें मौका था इंडिया के पास कि जो फाइनल पेपर था, जो फाइनल आउटकम था, उसमें भी मजदूर लेबर के बारे में बात होनी चाहिए थी। ओके, चलो नाउ आगे बढ़ते हैं। From women reservation to gender equality, ये मैंने आपको कल ही बहुत बेहतरीन तरीके से आर्टिकल समझाया था कि सिर्फ रिजर्वेशन देने से इंडिया अभी जो है 141 पोजीशन पे आउट ऑफ 191 कंट्रीज, और रिजर्वेशन 33% देने के बाद भी जो है अभी जो इंडिया का हाल है वो पाकिस्तान, जो बांग्लादेश, उन सबसे भी पीछे है। और अगर हम रिजर्वेशन 33% दे देते हैं तो भी जो है हम नेपाल के एक सीढ़ी नीचे, मतलब 54 पायदान पे ही रहेंगे after 33% reservation in Lok Sabha and legislative assembly. तो सिर्फ रिजर्वेशन देने से नहीं होगा, जेंडर इक्वलिटी भी देनी होगी उनको, जो है वो राइट भी देने होंगे, पंचायत जैसा हाल नहीं होना चाहिए। बहुत अच्छे से मैंने आपको कल एक्सप्लेन किया था इस आर्टिकल को, आपको ऊपर आए आइकन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जो है देख सकते हो पूरी डिटेल में। Now when India Canada ties reset, ये बात हो रही है कि जैसे बहुत पहले जो कनाडा के पीएम थे मिनिस्टर स्टीफन हार्पर, वो जब वहाँ पे एक जो बम बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था वहाँ कैनेडियन उनके सॉइल पे, तो उन्होंने जो है उसको अच्छे से ये किया था कि कैनेडियन जो ये खालिस्तानी मूवमेंट हुआ था तो उनको उन्होंने विरोध किया था कि, और इंडियन प्राइम मिनिस्टर जो थे तब द देन राजीव गांधी, उनसे बात की थी, तो वहाँ से जो है टाई जो है अच्छे होने स्टार्ट हुए थे इंडिया कनाडा के। और अभी जब से जस्टिन ट्रूडो ने ये स्टेटमेंट दिया है तब से जो है फिर रिवर्स हुआ है ये रिलेशन। तो ये फिर कब से कब रिसेट होगा इस बारे में जो है काफ़ी लोगों का ध्यान है कि जो ये टाइज है क्योंकि इंपॉर्टेंट है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चीज़ें एक्सपोर्ट इंपोर्ट होती है, टूरिज्म का भी बहुत बड़ा रोल है इंडिया कनाडा में। बहुत सारे लोग, हिंदू पॉपुलेशन भी कनाडा में आप देखने जाओगे तो ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा कम है, सिर्फ सिक्स हैं। हिंदू आउट ऑफ जो कनाडा की पॉपुलेशन है उसमें 2.3% जो है हिंदू पॉपुलेशन भी है। ऐसा नहीं है थर्ड लार्जेस्ट जो है रिलीजन कनाडा में हिंदू हिंदू है after the Christian and Sikh. Okay, तो ऐसा नहीं है कि बहुत ज़रूरी है इंडिया और कनाडा टाई का रिसेट होना। चलो आगे बढ़ते हैं। Why are tigers dying in Nilgiri district में जो आप देखोगे मिड अगस्त से लेके अभी तक जो है ऑलमोस्ट टेन टाइगर्स जो है वो डेड हो चुके हैं, जिसमें से चार तो कब है, छोटे बच्चे हैं, और जो कुछ में मेल टाइगर है, कुछ टाइग्रेस भी है। तो क्या रीज़न है, क्या ये पोचर्स का काम है? ऐसे तो स्टेटमेंट्स दिए दिए जा रहे हैं कि जो दो कब थे वो कुछ डिजीजेस की वजह से मर गए, एक टाइगर जो है कुछ एनिमल्स से उनका झड़प हुई उसमें मर गए। तो ऐसा ऑफिशियल स्टेटमेंट्स तो ये निकल के आ रहा है, बट डाउट है कि कहीं ये फिर से पोचर्स तो एक्टिव नहीं हो गए हैं, राइट। तो उस बारे में है ये कि ten tigers within the span of one month जो है डेथ होना ये कोई आम बात नहीं है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। Now India is ageing, elderly to make 20% of population by 2050। ये ऐसा जो है यूनाइटेड नेशन जो यूएनएफपीए का कहना है, राइट, कि ये क्या है कि देखो जितने लोग अभी यंग है वो ट्वेंटी ट्वेंटी फिफ्टी तक ओल्ड हो जाएंगे। और ऐसा कहना है कि जो एल्डरली क्राउड रहेगा ओवर 60 परसेंट, वो 15 साल से बच्चे बच्चों के पॉपुलेशन से ज़्यादा हो जाएगा उस समय तक। तो 36 परसेंट जो पॉपुलेशन है of the country by the end of century वो सारे जो है over the age of 60 years हो जाएंगे। और फीमेल फीमेल की फोटो आपको यहाँ पे क्यों दिख रही है मेल की, क्योंकि at the age of 60 ये जो डिफरेंस है एज गैप का, फीमेल्स 20 ईयर्स ज़्यादा जीती हैं मेल से। तो ये जो प्रॉब्लम है कि और भी ज़्यादा प्रॉब्लम है क्योंकि फीमेल्स जो है हाउसवाइफ्स होती है हमारे इधर, उनको पेंशन की इश्यूज होती है। तो अभी से जो है कई सारी पॉलिसीज़ बनानी होगी क्योंकि 20 years of more life span is not a easy thing, उनके लिए सर्वाइवल काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। चलो फीमेल है तो उसके बहुत सारे इनकम रिसोर्स होते हैं, पेंशन होती है, लेकिन फीमेल्स के साथ ऐसा नहीं है। तो अभी से जो है पॉलिसीज़ बनानी होंगी, फ्रेमवर्क बनाने होंगे कि इसको कैसे टैकल किया जाए। ओके, चलो नाउ आगे बढ़ते हैं। नाउ इंडियन नेवी, ये काफ़ी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आपको याद रखनी है कि इंडियन नेवी जो है एक अपडेटेड जो है रोड मैप अपना जारी करेगी नेक्स्ट वीक। उसका नाम क्या है आपको एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है, स्वावलंबन, स्वावलंबन 2.0। वाइस चीफ का कहना है, जो विजय सिंह है उनका कहना है कि इंडियन नेवी जो है अनवील करने वाली है। Now ultra long G secs, ये क्या है, पहली बार जो है इंडियन गवर्नमेंट गवर्नमेंट सिक्योरिटीज ऐसी रिलीज कर रही है जो 50 ईयर्स बॉन्ड है। और एक साथ साथ याद रखना है आपको 13 ईयर का ग्रीन बॉन्ड डेप्ट भी लॉन्च हो रहा है। बस आपको ये दो चीज़ें याद रखनी है। और इससे गवर्नमेंट कितना रेस करने वाली है, 6.55, मतलब साढ़े छः लाख करोड़ से ज़्यादा जो है इस अक्टूबर मार्च के पीरियड में जो है रेज करेगी। एंड जो है जो कोटक महिंद्रा बैंक के जो मैनेजमेंट है उनका कहना है कि ये लोग पीपल्स आर रेडी, जो है रेडी है इतने बड़े बड़े बॉन्ड्स को खरीदने के लिए, उनको चाहिए। और करंट में जो 40 ईयर लॉन्ग बॉन्ड है वो एंकर का काम कर रहा है for pricing pricing the new ultra long government securities G secs, right. तो जो है देखते हैं जब ये लॉन्च होगा तो क्या उसका प्राइस और कैसे क्या होता है, राइट। इतने ही इंपॉर्टेंट आपके लिए आर्टिकल थे The Hindu से आज। आपको कोई भी डाउट हो तो आप इस हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हो, हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक है, ज्वाइन कर सकते हो। और साथ ही साथ आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाह रहे हो, स्टार्ट करना चाह रहे हो, या मिडवे में कहीं अटके हुए लग रहा है कि आपको मुझे चेंज करना चाहिए, मेरे से ये सारे सब्जेक्ट टफ है, तो आप जो है हमारे प्रो जो काउंसलर्स है उनसे कांटेक्ट कर सकते हो। इट्स कम्प्लीटली फ्री, ऊपर नंबर दिया हुआ है, आपकी हेल्प के लिए वो रेडी है, आप जो है हमेशा हेल्प ले सकते हो हमारी। और ऐसे ही आपको डेली इंपॉर्टेंट Current Affairs मिलते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। कल फिर मिलते हैं, बाय, टेक केयर।